नमस्कार साथियों, हिंदी netshala चैनल में आप सभी का पुनः हार्दिक अभिनंदन है। अपने इस चैनल पर हम हिंदी की उच्च स्तरीय प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी प्रमाणिक पुस्तकों के माध्यम से करते हैं और इसी क्रम में हम पढ़ रहे हैं रामस्वरूप चतुर्वेदी जी की पुस्तक हिंदी साहित्य और संवेदना का विकास। वर्तमान में प्रतियोगी परीक्षाओं में विशेषतः आधुनिक काल की तैयारी के लिए यह पुस्तक बहुत ही उपयोगी सिद्ध हो रही है। इसी क्रम में हम द्विवेदी युग स्वच्छ हमने भारतेंदु युग, द्विवेदी युग को पढ़ा और स्वच्छंदतावाद को हम पढ़ रहे थे। कल राम नरेश त्रिपाठी और श्रीधर पाठक से संबंधित जितने भी इम्पोर्टेंट फैक्ट्स हैं और जो भी समझने योग्य बातें हैं उनको पढ़ लिया था। आज की कक्षा का प्रारंभ करेंगे हम अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध से, और जो दूसरे कवि हमारे आज की कक्षा में रहेंगे वह रहेंगे मैथिली शरण गुप्त। इन दोनों के व्यक्तित्व और कृतित्व पर हम चर्चा आज की कक्षा में करेंगे। आशा करती हूँ आपके लिए ये क्लासेस बहुत ही उपयोगी साबित हो रही होंगी, क्योंकि प्रमाणिक पुस्तक की होड़ अन्य कोई विषय सामग्री नहीं कर सकती। ठीक है, तो शॉर्ट में नोट्स वगैरह ये सारी बातें हैं परीक्षा से एक महीने पूर्व की। अभी हमें विस्तृत तैयारी करनी है और इसीलिए हम इस पुस्तक को पढ़ रहे हैं। हमारे दो चैनल है, हिंदी netshala जिस पे आपको ये वीडियो देख रहे हैं, इसके अलावा हिंदी बुकशाला चैनल भी है जहां मैं आपको Tgt Pgt के पुराने प्रश्न पत्र उपलब्ध करवा रही हूं। साथ ही साथ प्रैक्टिस सेट पूरे पूरी बुक आपको टॉपिक वाइज मैंने रीति आदिकाल, भक्तिकाल और रीतिकाल करवा दिया। इसके अलावा ढेरों विषय सामग्री प्लेलिस्ट में है, तो दोनों चैनल्स को आप दोनों चैनल्स से जुड़ें। आइए देख लेते हैं। अनुशासन की धारा का व्यवस्थित नेतृत्व महावीर प्रसाद द्विवेदी ने किया। हम सभी जानते हैं कि सरस्वती पत्रिका के माध्यम से उन्होंने बहुत भाषा के सुधार के लिए कार्य किया। पर इस धारा के सबसे पहले बड़े कवि हैं अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध। 1914 में प्रकाशित उनका प्रिय प्रवास खड़ी बोली हिंदी का प्रथम महाकाव्य कहा जा सकता है। तो ये प्रश्न तो आप सभी जानते हैं ना कि बार बार पूछा जाता है, इसको थोड़ा सा हाईलाइट कर लेते हैं। बार बार पूछा जाता है ना। अभी अपने Tgt Pgt के भी प्रश्न पत्र हम कर रहे हैं, इसके अलावा बहुत सारे प्रैक्टिस सेट हम कर चुके हैं, तो ये प्रश्न बार बार पूछा जाता है, याद कर लीजिए। 1914 प्रिय प्रवास खड़ी बोली हिंदी का पहला महाकाव्य। न केवल यह आधुनिक काल का प्रथम महाकाव्य है, वरन इसमें एक नई और आधुनिक दृष्टि का भी उद्घोष मिलता है। मनुष्य और परम तत्व के बदलते हुए रिश्तों की समीक्षा के क्रम में हमने लक्षित किया था कि आधुनिक काल में मनुष्य संपूर्ण रचना और चिंतन के केंद्र में है। क्या मानते हैं रामस्वरूप चतुर्वेदी जी? पहले भी इसको स्पष्ट किया है, फिर पुनः देख लीजिए कि आधुनिक काल में रचना के केंद्र में क्या है। मनुष्य संपूर्ण रचना और चिंतन के केंद्र में है। ईश्वर अब व्यक्तिगत आस्था का विषय है, चित्रण का नहीं।
इस दृष्टिकोण की पहली सशक्त उद्घोषणा प्रिय प्रवास के रचना विधान में तो मिलती ही है, कृति की लंबी भूमिका में भी कवि ने इसका निर्भ्रांत आख्यान किया है। ग्रंथ का विषय शीर्षक के अंतर्गत हरियोध लिखते हैं कि मैंने श्री कृष्ण चंद्र को इस ग्रंथ में एक महापुरुष की भांति अंकित किया है, ब्रह्म करके नहीं। इस रूप में अभी पूछा जाने योग्य प्रश्न है, पूछा जा सकता है, ध्यान रखिएगा, ठीक है। थोड़ा सा देख लेते हैं, बाकी तो पूरी किताब पे मैंने लाइन लाइन कर दी, तो ये थोड़ा सा जब बाद में मैं इनको देखती हूँ तो अच्छा नहीं लगता, लेकिन आप लोगों को ध्यान रहे इसलिए मैं हाईलाइट कर देती हूँ। इस रूप में हिंदी मानस अब विचार के साथ साथ संस्कार में भी आधुनिक ऐहिकता आधुनिक ऐहिकता की ओर अग्रसर दिखता है। पुराण कथा के प्रति कवि की दृष्टि में यह पहला महत्वपूर्ण परिवर्तन है जिसका प्रभाव रचना के समूचे विधान में परिलक्षित होता है। राधा अब प्रिय प्रवास में संपूर्ण विरहिणी ही नहीं, वह अपने इस निजी दुख को सारे समाज के दुख में विलीन कर देती है और समाज सेवा का व्रत लेती है। शताब्दियों से चले आते राधा के चरित्र में यह एक सर्वथा नई भंगिमा हरियोध ने उकेरी है। तो जो आप देखते हैं ना मैथिली शरण गुप्त की उर्मिला का कथन देखते हैं आप, साकेत का नवम सर्ग पढ़ा है आपने, सिलेबस में है या नहीं है, एक दो दो चार वीडियो है उसके छोटे छोटे, तो साकेत का नवम सर्ग जरूर देख ले, है ना। तो साकेत के नवम सर्ग में उर्मिला क्या कहती है कि हमसे बेहतर तो ये किसान है। तो अब उसका विरह जो है वो लोक मंगल से जुड़ जाता है। ऐसे ही तो ये साकेत की रचना बाद में हुई है, लेकिन साकेत की रचना 1930-31 में हुई है। ये 1914 में ही राधा को आधुनिक रूप दे चुके हैं। इनकी जो राधिका है मात्र विरहिणी नहीं है, बल्कि वो क्या कर लेती है, वो समाज सेवा का व्रत लेती है और नर सेवा नारायण सेवा है। तो शताब्दियों से चले आते राधा के चरित्र में एक सर्वथा नई भंगिमा किसने उकेरी? हरिओ जी ने उकेरी। बाद में महावीर प्रसाद द्विवेदी के कहने पर अन्य कवि भी इस ओर अग्रसर हुए या उनका ध्यान गया। वृत्त और चरित्र में हरियोध ने एक और परिवर्तन किया। क्या किया कि खड़ी बोली के संबंध में ऐसे ही मौलिक प्रयोग उन्होंने दूसरी ओर कर किए। स्मरणीय है कि इस समय तक यह विवाद का विषय था कि कविता खड़ी बोली में की जाए कि ब्रज भाषा में। स्वयं हरि हरियोध दोनों आधार बोलियों का प्रयोग कर रहे थे। रसशास्त्र के संबंध में उन्होंने अपने ग्रंथ रस कलश में उदाहरण ब्रज, इनका ग्रंथ है रस कलश कई बार पूछा गया, ठीक है, ब्रज भाषा में लेके, पर नए युग की अभिव्यक्ति के लिए खड़ी बोली को ही स्पष्ट रूप में स्वीकार किया। प्रिय प्रवास की भूमिका भूमिका में उन्होंने अपना मत दिया है। क्या कह रहे हैं प्रिय प्रवास की भूमिका, ध्यान से सुनेंगे हम।
अब मुझे केवल इतना ही कहना है कि समय का प्रवाह खड़ी बोली के अनुकूल है। इस समय खड़ी बोली में कविता करने से अधिक उपकार की आशा है, अतः मैंने भी प्रिय प्रवास को खड़ी बोली में ही लिखा है। वास्तव में बात यह है कि यदि उसमें कांतता और मधुरता नहीं आई है तो यह मेरी विद्या, बुद्धि और प्रतिभा का दोष है, खड़ी बोली का नहीं। क्योंकि अब इसको समझिए, देखिए उस समय के कवि लोग क्या मान रहे थे कि ब्रज भाषा में जो मिठास है, जो माधुर्य गुण है, वो खड़ी बोली में नहीं है। लेकिन यहाँ हरियोध कर कह रहे हैं कि अगर उसमें माधुर माधुर्य गुण नहीं आ पाया तो ये मेरी कमी है, मेरा दोष है, खड़ी बोली का दोष नहीं है। एक बड़े सिद्धांत की चरितार्थता के लिए स्वयं अपने को छोटा करके मानना हरियोध के काव्य व्यक्तित्व की विराटता का ही सूचक है। खड़ी बोली के पक्ष को भलीभांति प्रस्तुत करने में करने के लिए उन्होंने अपनी रचना में उसके कई रंग प्रस्तुत किए। संस्कृत वर्ण वृत्तों में नितांत तत्सम पदावली प्रिय प्रवा, प्रिय प्रवास में प्रयुक्त की, तो एकदम बोलचाल की खड़ी बोली अपने चौपदे में। तो कैसी है? संस्कृत वर्ण वृत्तों में नितांत प्रिय प्रवास में युक्त की गई है, लेकिन उनके ना खड़ी बोली किसमें भी चौप चुक चुभते चौपदे और चौखे चौपदे, ये इनकी रचनाएं दोनों, तो उसमें खड़ी बोली का प्रयोग किया है। लेकिन प्रिय प्रवास में कैसी है? संस्कृत युक्त है, ठीक है। एक सिरे पर भाषा का रूपता, रूपोद्यान प्रफुल्ल प्राय कालिका राकेंदु बिंबा बिंबानना, तो ये आपका प्रिय प्रवास का उदाहरण है। तो दूसरी ओर चौपदे में कैसे लिखते हैं? मैं घमंडों में भरा ऐठा हुआ, एक दिन जब था मुंडेर पर बैठा हुआ या खड़ा, ठीक है। हरियोध यदि द्विवेदी युग के पहले बड़े कवि हैं तो मैथिली शरण गुप्त इस युग के संपूर्णतः प्रतिनिधि कवि। किसकी पंक्तियां हैं, ध्यान दीजिएगा। तो अगर ये प्रश्न आपसे पूछ लिया जाए तो ये रामस्वरूप चतुर्वेदी जी की पंक्तियां हैं। पहले बड़े कवि आपने पढ़ लिए हरियोध। अब इनकी रचनाओं के बारे में बहुत जानकारी यहाँ नहीं दी है, चिंता नहीं करिएगा, ये सब चीज़ें मैं आपको कोशिश रहेगी कि वैसे आप लोगों के पास इतना मैटर है ना, ऐसा तो है नहीं कि आप लोग इसी चैनल से जुड़ो, दुनिया भर के नोट्स, दुनिया भर की किताबें आपकी अलमारी या स्टडी टेबल भरी पड़ी है, तो उसमें तो आपको सब मिल जाएगा कि हरियोध की रचनाएं कौन-कौन सी हैं, क्या-क्या है। तो इसको समझने की दृष्टि से आपको पढ़ना है। हाँ बोलो बेटा। ओके ओके। खड़ी बोली कविता को लोकप्रिय बनाने में उनका योगदान असाधारण है।
और विडंबना यह है कि आलोचकीय मूल्यांकन में वे उतने ही साधारण कवि माने जाते हैं। मैथिली शरण गुप्त की महत्ता इस बात में है कि व्यापक आलोचकीय अनिच्छा के बावजूद वे आधुनिक काल के एक बड़े कवि हैं। उनकी लोकप्रियता के पीछे कई कारण बताए जाते हैं, जैसे सीधे सरल भाषा, पौराणिक कथानों कथानकों का चुनाव, गृहस्थ जीवन की महिमा का आख्यान, व्यापक हिंदू नैतिक मूल्यों का समर्थन और राष्ट्रीय भावधारा की अभिव्यक्ति। पर इन कारणों के अतिरिक्त मैथिली शरण गुप्त के रचनाकार व्यक्तित्व का एक और पक्ष इस संदर्भ में महत्वपूर्ण है। जिस समय वे कविता लिख रहे थे उस समय हमारे समाज और साहित्य में दो प्रकार के अभिजात्य प्रचलित थे, एक राजभाषा अंग्रेजी का और दूसरा, एक था राजभाषा अंग्रेजी का और दूसरा परंपरित धर्म तथा संस्कृति की भाषा संस्कृत का। जिसके पास ये दोनों प्रकार थे वह बौद्धिकों का सिरमौर था और जिसके पास केवल एक था वह भी समाज और साहित्य में महत्वपूर्ण था। कवि रविंद्रनाथ ठाकुर और दार्शनिक राधाकृष्णन के नाम प्रमाण स्वरूप प्रस्तुत किए जा सकते हैं। मैथिली शरणगुप्त के पास इनमें से कोई अभिजात्य न था, पर उनके अपने उनके मन में अपने देसीपन का गहरा आत्मविश्वास था। ना तो संस्कृत की वो प्रकांड विद्वान थे और ना अंग्रेजी के, किंतु देसीपन था उनमें। कविता और निजी जीवन दोनों में उन्हें अंग्रेजियत या संस्कृतिज्ञता का आतंक नहीं माना और ना ही उनकी अवज्ञा की। वे अपने खांटी चरित्र में दृढ़ बने रहे। साधारण बोलचाल की खड़ी बोली, हिंदी के जातीय मात्रिक छंद, गृहस्थ जीवन में प्रचलित पौराणिक आख्यान और कुल मिलाकर अपनी साधारणता में विनम्र आत्मविश्वास, ये ही वे बुनियादी तत्व हैं जिनसे मैथिली शरणगुप्त का रचनात्मक व्यक्तित्व निर्मित हुआ है। देसीपन, उन्होंने कभी किसी की निंदा भी नहीं करी, किसी चीज को ये नहीं कहा कि अंग्रेजी बहुत बुरी है या संस्कृत का मैं नहीं लिखूंगा, मेरी तो हिंदी महान है, ऐसा कुछ नहीं कहा। उनका भी आदर किया, लेकिन अपना जो कुछ ज्ञान था अपनी भाषा में, अपना जो देसीपन था, उसमें वो पूरी तरीके से क्या रहे, पूरी तरीके से दृढ़ रहे। मैथिली शरणगुप्त का सॉरी और इनका स्रोत किसी प्रकार के अर्जित अभिजात्य में ना होकर अपने सामान्य आस्तिक गृहस्थ जीवन, आस्तिक हिंदू गृहस्थ जीवन में ही था। इन तत्वों के संयोग में राष्ट्रीय भावधारा आप से आप विकसित होती है। राष्ट्रीयता की भावना को विचारकों ने यत्नज यत्नज माना है। उनके अनुसार देश की पराधीनता जो अपने आप में एक असहज स्थिति है, राष्ट्रीयता की भावना को जन्म देती है। मैथिली शरण गुप्त की राष्ट्रीय पराधीनता के दौर में विकसित होकर भी आत्मीय भाव से सहज हैं।
उसमें आक्रामक, आक्रामकता का अभाव है तो वैष्णव भावना की निष्ठा है। ये कई विशेषताएँ मिलकर महात्मा गांधी की राष्ट्रीयता के समतुल्य चलती हैं, इसीलिए गांधी जैसे राष्ट्रपिता हैं वैसे ही सहज भाव से मैथिली शरण गुप्त राष्ट्र कवि हैं। ये उपाधियाँ किसी व्यक्ति या समूह द्वारा प्रदत्त नहीं, मानो पूरे राष्ट्र के द्वारा दी हुई हैं। इस्लाम के आक्रमण ने मध्यकाल में जिस प्रकार भक्ति भावना को उभारा, आधुनिक काल में अंग्रेजी शासन ने उसी प्रकार राष्ट्रीयता की भावना को। तो देखिए, ये इंपॉर्टेंट लाइन है, मुझे नहीं पता कि अभी तक ये परीक्षा में क्यों नहीं पूछी गई, लेकिन ये रामस्वरूप चतुर्वेदी की अपनी जो शोध कार्य है उसकी अद्भुत लाइनें पहले भी आई हैं। हाईलाइट करवा देती हूँ, समझ के चलिएगा। अगर ढंग से देखा जाए तो एक व्यक्ति जो पीएचडी करता है ना, ढंग से पीएचडी करता है, वो ही इतना सोच सकता है। मैं लिखना क्या चाह रही थी, लेकिन चलिए ठीक है। क्रमशः ऐहिकता की ओर उन्मुख समाज में राष्ट्र भावना जैसे भक्ति भावना का स्थापन बन गई हो, विविध वर्गों की एकता और समानता जिसका घोषित लक्ष्य थी, वैष्णव निष्ठा, अनाक्रमकता की भावना और समूचे देश के लिए राम राज की परिकल्पना, ये साझी विशेषताएँ हैं तुलसी और मैथिली शरणगुप्त के काव्य की और महात्मा गांधी के राष्ट्रीय आंदोलन की। कौन कौन सी? वैष्णव निष्ठा, अनाक्रमकता की भावना और समूचे देश के लिए रामराज्य की कल्पना। इन महत्वपूर्ण बिंदुओं पर ये व्यक्तित्व एक दूसरे के रचनात्मक संपर्क में आते हैं। कौन कौन से? भक्ति काल से तुलसीदास, फिर आधुनिक काल के कवि ये, और देखी जाए तो राष्ट्रीय स्तर पर महात्मा गांधी। मैथिली शरण गुप्त की राष्ट्रीय भावना में न दैन्य है और न पाखंड। प्रबंध काव्य के इतिवृत्त परक रूप को स्वीकार करके उन्होंने परंपरागत हिंदू पौराणिक गाथाओं को भक्तिकालीन कवियों के समानांतर प्रस्तुत किया। और यहाँ भक्त कवियों के संबंध में रामचंद्र शुक्ल की टिप्पणी याद हो आती है कि मनुष्यता के सौंदर्यपूर्ण और माधुर्यपूर्ण पक्ष को दिखाकर इन कृष्णोपासक वैष्णव कवियों ने जीवन के प्रति अनुराग जगाया या कम से कम जीने की चाह तो बनी रहने दी। आधुनिक काल के आरंभिक चरणों में हिंदी प्रदेशीय सामान्य जनता के बीच मैथिली शरण गुप्त का योगदान भी बहुत कुछ इसी प्रकार का कहा जा सकता है। भारत भारती में कवि ने अपने राष्ट्रीय भावना की एक रूपरेखा प्रस्तुत की तो साकेत में अपनी भक्ति भावना की ये दोनों कवि की सर्वाधिक लोकप्रिय रचनाएँ रही हैं। भारत भारती में जागरण का स्वर प्रधान है। भारत भारती हमने अपने इसी चैनल पे पढ़ी है, आप लोग जो है नहीं पढ़ी हो तो देखिएगा, कम से कम फर्स्ट वीडियो ज़रूर देखें ताकि किसी बुक का सर्व अच्छा परिचय आपके समक्ष प्रस्तुत हो। हम कौन थे, क्या हो गए, क्या होंगे, अभी आओ विचारें आज मिलकर ये समस्याएँ सभी पढ़ चुके हैं इसे।
राम तुम मानव हो, ईश्वर नहीं क्या? तो ये आपके नेट परीक्षा में पूछी हुई है। अब नेट के पुराने पेपर में कौन से में पूछी हुई है, ये तो मुझे मिलेगा तब इस पर नोट डाउन कर दूँगी, पर ये नेट में पूछी हुई है। राम तुम मानव हो, ईश्वर नहीं हो क्या? विश्व में रमे हुए नहीं सभी कहीं हो क्या? तब मैं निरीश्वर हूँ, ईश्वर क्षमा करे, तुम ना रमो तो मन तुम में रमा करे। राम कवि के लिए मानव और ईश्वर दोनों एक साथ हैं। परम तत्व के साथ संबंध का यह परवर्ती रूप है, जिसकी ओर इस विवेचन क्रम में पहले भी संकेत किया जा चुका है। राम के साथ अन्य संबंध चरित्रों के रूप को इसी भाव से यहाँ ग्रहण किया गया है। आठवें सर्ग में राम की घोषणा इस स्थिति को स्पष्ट करती है। नवम सर्ग तो सिलेबस में लगा हुआ है, इसलिए हमने पढ़ा है। पूरा साकेत ना भी पढ़ें, अब जिससे ये पंक्तियाँ पूछ ली तो इसके लिए जरूरी नहीं पूरी रचना पढ़ी जाए। ये दोनों भारत भारती की हम कौन थे, ये वाली पंक्ति, और साकेत की राम तुम मानव हो, ये नवम सर्ग तो देखिए पूरा सिलेबस में है तो हम पढ़ते ही नेट के सिलेबस में है, लेकिन ये नहीं पढ़ते तो ऐसी बुक को पढ़ने से फायदा ये कि आपके तीन चार प्रश्न ऐसे ही सॉल्व हो जाते हैं ना। भव में नव वैभव व्याप्त कराने आया, नर को ईश्वरता प्राप्त कराने आया, संदेश यहाँ में नहीं स्वर्ग का लाया, इस भूतल को ही स्वर्ग बनाने आया। बहुजन वन में है बने वृक्ष वानर से, मैं दूँगा अब आरत्व उन्हें निज कर से। पौराणिक अति प्राकृतिक तत्वों, उदाहरण के लिए बंदर भालुओं का राम के लिए सहायक होना का निरसन करते हुए कवि राम के वृत्त को आधुनिक तार्किक धरातल पर अवतरित करता है। राम उसके निज के लिए पर ब्रह्म परम ब्रह्म रूप हैं, पर यह उसकी अपनी आस्था की बात है। तर्क और आस्था का यूँ समन्वय आधुनिक संवेदना की एक विशेष पहचान कही जा सकती है। यह तर्क की भावना है कि जो कवि को पौराणिक चरित्रों के मूल्यांकन की ओर प्रेरित करती है। आधुनिक काल के एकदम आरंभ में बांग्ला कवि माइकेल मधुसूदन ने अपने काव्य मेघनाद वध में पौराणिक परंपरा से गृहीत दैत्य चरित्रों को एक नए आलोक में प्रस्तुत किया था। माइकेल की रचनाओं से प्रेरित और प्रभावित होकर मैथिली शरण गुप्त ने मधुप उपनाम से उनमें से कई का पद्य वद्य अनुवाद किया है। हरियोध ने, देखिए मैथिली शरण गुप्त ने किस नाम से किया? मधुप नाम से, है ना। मधुप कौन होता है? भंवरा। मधुप इनका उपनाम है, ध्यान रखिएगा, ठीक है। मेघनाद वध का ये ये तो हमने शुक्ल की बुक में भी पढ़ा है, माइकेल मधुसूदन की रचना है। हरियोध ने फिर प्रिय प्रवास में शाश्वत विरहिणी राधिका को, राधा को एक नए लोकोन्मुखी रूप में चित्रित किया। इसी क्रम क्रम में मैथिली शरण गुप्त अपने साकेत में एक और राम कथा की उपेक्षिता उर्मिला को काव्य के केंद्र में स्थान देते हैं, साथ ही साथ ही साथ दूसरी ओर राम की विमाता अब तक की लांछिता कैकेयी को एक नई सहानुभूति प्रदान करते हैं। उर्मिला प्रेयसी है, पत्नी है और कैकेयी माँ। इन दोनों चरित्रों के बीच मैथिली शरण गुप्त ने जैसे भारतीय नारी को उसकी संपूर्णता में अंकित कर दिया हो। एक नई भंगिमा देकर और कहा जा सकता है कि इन दोनों चरित्रों में से वे सबसे अधिक कवि हैं। साकेत के आठवें और नवे सर्ग जिसके प्रमाण हैं। इतिवृत्तात्मकता के लिए ख्यात कवि की सूक्ष्म परिकल्पनाएँ यहाँ दृष्टव्य हैं। नवे सर्ग में विरहणी उर्मिला का गीत है, ये भी आपको बारंबार परीक्षाओं में देखने को मिलेगा। मेरे चपल यौवन बाल, अचल अंचल में पड़ा सो मचल कर मत कर साल। हे मेरे यौवन रूपी बालक, अचल यानी बिना हिले डुले स्तब्ध रहकर मेरे आंचल में सोता रहे, मचल कर साल अर्थात दर्द मत कर। यहाँ यौवन को बच्चे के रूप में संबोधित कर करके जैसे उसके वेग को शमित करने का यत्न है। प्रसाद ने कामायनी में अपने ढंग से सौंदर्य को चपल शिशु कहा है, लज्जा जिसकी धाय है। दूसरी ओर प्रिय के अभाव में वत्सल भाव का उल्लेख जैसे उर्मिला के विरह को समित करने की बजाय और तीव्र कर देता है। यह कवि न केवल पौराणिक चरित्रों की नई व्याख्या करता है, नारी जीवन को एक नई आस्था और कोमलता के साथ ही नया आत्मविश्वास प्रदान करता है। जैसे तुलसी मूलतः पारिवारिक जीवन के चितेरे हैं, वैसे ही आधुनिक काल में मैथिली शरण गुप्त। दोनों का एक मूल स्रोत राम कथा है, जो भारतीय परिवार की उज्ज्वलतम गाथा है। रामायण में यदि परिवार जीवन का मांगल्य और सौहार्द है तो महाभारत में बिखराव और टूटन। दोनों काव्य भारतीय साहित्य के लिए आद्य रूप है। रामायण में क्या है? रामायण में परिवार जीवन का मांगल्य और सौहार्द है, महाभारत में बिखराव और टूटन, जिसके अनेक रूप रूपांतरण विविध कवियों ने बुने हैं। जैसा संकेत किया गया, यहाँ भी मैथिली शरण गुप्त के दृष्टिकोण में तर्क और आस्था का एक प्रतिकर मिश्रण है। किसका मिश्रण है? तर्क और आस्था, दोनों का मिश्रण आपको देखने को मिलेगा। भक्त के रूप में आस्था और कवि के रूप में तर्क। Don't do this Anusha, आप लोग डिस्टर्ब ना, एक्चुअली बच्चे हैं, बच्चे शैतानी करते हैं तो फिर उसमें क्या है कि इनको समझ में तो आता नहीं है, लेकिन जब हम पढ़ा रहे होते हैं और उस समय ना कई बार चीज़ें <clears throat> गड़बड़ हो जाती है। होता क्या है कि भाई देखिए, काम करके हम थोड़ा सा समय मिल पाता है, जैसे तैसे हमें लगता है कि अरे चलो जल्द थोड़ा सा समय मिल रहा है, वैसे भी ये समय तो त्योहारों का सीजन है, इतना ज़्यादा बिजी लाइफ चल रही है और उसके बीच हमें लगता है कि जैसे ही समय मिला लाई किताब को लेके एक वीडियो बना दें, आपके मतलब हम सभी लोग साथ में कुछ अच्छा पढ़ लें। और उस पंद्रह, वो पंद्रह बीस मिनट भी जब अपने लिए पूरे दिन में नहीं मिलते हैं ना कभी कभी, तो थोड़ा सा माइंड डिस्टर्ब हो जाता है कि, है ना। और बच्चों को भी बहुत अच्छे से पता है कि मम्मी वीडियो बना रही है, लेकिन बच्चों को कितना भी आप समझाओ, कितना भी समझाओ, लेकिन हर दिन मतलब यही इनका हिसाब है, कि हर दिन ये लोग डिस्टर्ब किए बिना मानते नहीं हैं। खैर चलिए, आज के हमारे दो कवि कंप्लीट हो गए हैं, हरियोध सिंह उपाध्याय और मैथिली शरण गुप्त। अब महावीर प्रसाद द्विवेदी का प्रसंग है, इसको कल की नई कक्षा से प्रारंभ करेंगे। कक्षा को यहीं समाप्त कर देते हैं, है ना। ठीक है, मिलते हैं कई आपसे पुनः नए टॉपिक के साथ, साथ ही साथ आपके व्याकरण या उपन्यास के प्रैक्टिस सेट के साथ। तब तक के लिए नमस्कार। आपको अच्छा लगता हो चैनल पे पढ़ना तो चैनल से जुड़ें, दोनों चैनल से जुड़ें और अपने मित्रों को भी शेयर करें। धन्यवाद।